हलो गाइस वेलकम टू अवर यूटूब चैनल के अर्साहू क्लास गाइस आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं में इंग्लिस लिट्रेसर सेमेस्टर फर्स्ट पेपर है सेकन और हमारा सब्जेक्ट है ड्रामा इसमें कितने टोटल मार्क्स होते हैं और आपको पासिंग बार के कितने चाहिए इंटर्नल एसेस्मेंट की बात करेंगे और इसके साथ ही आप लोग बहुत ही जिवज़स्तम इसमें कितने-कितने नंबर के क्वेस्टन आते हैं और इसके साथ ही आपको ट्रीक्स बताओंगी कि आप सारे आंशर और सखेंगे वीडियो के श्टार्ट करने से पहले में आप सभी सेक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि यदि आप हमारे च Divor पे नए है तो चैनल को जो फाइदा होगा तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो अजिसमाज में होता है न वो हमारा होता हैटी नमबर का और हमारा होता है internal assessment जो होता है हमारा 20 नमबर का और इन दोनों को मिला करके होता हमारा total hundred marks तो आपको समाझ में आ गया होगा कि यहांपर maximum marks और internal अब देखिए आप नंबर को ओता है अब किहां कित्ना लाना है इंटरणल एससेंट नंबर का और आपको पासिंग मर्क चाहिए इसमें चाहिए को एट नमबर तभी आप इंटर्नल एसेस्मिन में पास होंगे इसमें यूनिट की बात के जाए तो इसमें ना पेपर सेकंड ड्रामा में टोटल फॉर यूनिट है और इसमें यूनिट फॉर्स्ट है देखिए आपको मैं यूनिट बाई यूनिट जो समझा रही हूं इसमें सेकंड है विलियम सेक्सपियर विलियम सेक्सपियर है इन्हों ने लिखा है मैक बेथ को जो इस ड्रामा में एड किया गया है यूनिट सेकेंड के बात करें यूनिट सेकेंड में है विलियम सेक्सपियर और इन्हों ने लिखा है टेमपेस्ट डी को जो विलियम सेक् स्पेर यूनिट्टू में हैं आपका विल्याम सेकेर और यूनिट्टू में सेकन्द भी हैं विल्याम सेक्सपीर खाज बात यह कि तीनों का आफ लोगों को जो भूर्ण Kang वो तो आपको एक ही बार में तिन तिन चैप्टर क्लियार कर देगा तो इसमें बहुंप स्राइब का बचत भी होने वाला है आपको तैयारी पर नी पड़ेगी बस इनका ड्रामा अलाग इसमें है मैकबेथ और इसमें टैम पेस्ट डी और इसमें विलियम सेक्सपियर का इसको लिखा है इस ड्रामा को और अगला है बेन जॉंसन लिखा है एवरी मैन इन हीस हुमेन इस ड्रामा को इसमें लिखा हुआ है इसमें एड किया गया है यह है यूनिट 3 का यूनिट 4 है जॉन वेपस्टर इन्होंने लिखा है डचेस अफ मालफिडी को और अगला है डबल आप दो वर्ल्ल इसको लिखा है इस ड्रामा को एड़ किया तो इस प्रकार से आपको टॉटल फोर यूनिस है जिसमें आपके टॉटल है एट औह रहे मतलब कि आपके ड्रामिस्त जो लिह flick करना है और दूसरे टॉपिक पे आप अपना टाइम वेस्ट न करें यदि आप मेरी इस वीडियो एंट तक देख रहे हैं तो आप यकीन किजिए आपको दूसरा वीडियो देखने ज़रो तो पड़ेगी ही नहीं बस आपके एक लाइक से क्या है मुझे मोटिवेशन मिलती है और मैं ऐसे वीडियो बनाने में मोटिवेट होती हूँ देयर विल बी अब्जेक्ट्व क्वेशन कवरिंग दा एंटाइर यूनिट कॉंटेन ऑप दे पेपर दे नमबर आप कोईशन विल भी टेन मार्क ये टेन मार्क तो इसके अंदर मतलब मतलब कहा देखिए सबसे पह प्रकार से आपको ही होगा टोटल टेन नमबर अब आपको मैं एक और बात बता दो जो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है आपजेक्ट्व क्वेशन तो आएगा ठीक है लेकिन कभी-कभी उसमें आप्सन नहीं होता है जैसे आपको जैसे आप तैयारी किया है तो कोई एक सखी करेंगे यहां तक ठीक है लेकिन कभी-कभी आईसा नहीं पूछा जाता आपको टापिक को ले करके पूछा जाता है और आपको एक सब्कुल में उसको बताना होता है जैसे कि आप देखिए यहां पर लिख्याए बोर्न डेमा है अब आपको तो बताना पड़ेंगा द मतलब देना होता है अब आपको संभाद में आगे होगा कि एक नवरे क्वेशन मतलब टू टाइप से पूछे जाते हैं एक तो ऑब्जेक्टिव मतलब आप्शन के नुसार और दूसरा जो आपको एक सब्द में उसका आंसर देना होता है देखें इसमें अधिकतर क्या-क्या बोखा जाता है जो मूस्ट इंपोर्टिब होते हैं सबसे पहले होता है यहाँ पर जो भी ओथार है उनका बोर्ण उससे हमेंसा याद करना चाहिए आपके आपके पास टोटल अगर अफ्वापा अफर्फिन कर Susi को बहुत ही इंपोर्टेंट है अगला है इसमें जो ऑथर है ठीक है उनका डेथ का वह सन इसको भी याद रखने बहुत ही इंपोर्टेंट है जैसे कंट्री के बात करें तो कंट्री वह किस देश से बिलॉंग करता है अगला वर्क राइट इन उन्होंने इसमें जो वर्क ड्रामा एड कि ठीक है उसे कवर लिखना शुरू किया इसके बारे में जैसे मोस्ट वर्क नेम उन्होंने अपने लाइब में लिखा हुआ है ड्रामा पोईटरी प्रोस फिक्शन तो सबसे इंपोर्टेंट उसमें से कौन से उनका वर्क है यह बहुत इंपोर्टेंट है जैसे फैमिली और पारेंस की बात रहे तो उनके पैरेंस का नेम मतापीता का नाम और उनकी वाइफ को नेम जे सब इनका पैरेंस में आजाएगा उनकी स्टार्ट होई इसके बारे में तो यह सब आपके अब्जेक्टिव क्वेसन के अंदर में आते हैं मतलुआ एक नंबर प्रश्ण वी जो आप लोग को सेंपल बता रहे हूं कि क्या क्या पूछा जाता है अंती में बताओं कि ट्रिक सको आप लोगों के चलिए अगला देखें देर विल भी 500 टाइप कोईशन इच आफ टू मांक्स आप लोग कुछ समझ में आगे होगा कि आपके पास आपके क्वेशन पेपर फाइ दो नमबर रहेगा मतलब टोटल यह आपके कितने हो गए टेन नमबर अब यह आपको जो सौट पूछे जाते हैं इसको बता रहे हूं ठीक है आपको देखें सबसे पहले दा और करेक्टर यहां पर आप लिख लिए ऑथर इस ड्रामा में आपके पास कितने ऑथर है एट ठ हो सकते हैं इसमें को धात अफ ओफसे के लाएज है आपको इसको बताया है उडार को सालह मतलब इस ड्रामा के अंदर को याद रधना है he शुरू किया क्या उन्होंने पहले ड्रामा लिखा पोडरी लिखा फ्रोज लिखा इसके बारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोग इस सब चाहिए को नोट करके रखें बहुत इंपॉर्टेंट पेपर में आप लोग पूरा पूरा फायदा मिले गए इस वीडि देखेंट को देखेंट बीडिस्क्रिप्टिव आंसर टाइप कोईशन फ्राम यूनिट फ़स्ट टू फॉर्ट ऑफ इक्वल माक्स मारक इसने आपके टोटल जो नंबर है वह आएंगे ट्वेल वैसे फिप्टिन नंबर के ओके यह तो टूएल रहेगा या तो फिप्टि है तो यहां फर और की बात करें मैं और इसने अपनों कितने आएंगे इसकी बात करें तो इसमें आपको जो कोईशन है ऑला एक के लिगा हार एक रहन है उसांद जैसा व्हुंझे टू सक्रेंज एसमें आपको एफ सहीं तो यह पूझी जाएंगे और तो इन दोनों में से option है कि आप एक बना सकते हैं unit 2 की बात करें तो उसमें भी आपके पास दो है उसमें से एक एक question पुछेंगे तो उसमें से आपको एक बनाना है वैसे 3 का और 4 का भी करना है तो इसलिए बोला गया है कि यहां पर आपके पास 50% क्या है internal choice है आप कौन सा बना of conclusion यह सबसे important topic होता है आपके यह long question के लिए अब मैं आप लोग को बता रहे हूं जिससे देखें जरब मेरा बात को ध्यान से सुनिएगा आपका सारा ड्रामा इस ड्रामा के अंदर में जितने भी unit है जितने भी chapter है पूरा इतना में clear हो जाएगा सबसे पहले जब आप long question answer क के तायारी करेंगे तो क्या करेंगे हर आपको लिखना होता है introduction ठीक आपको चारी question लेकिन चारों question में सबसे पहले introduction देना पड़ेगा और introduction के लिए आप याद क्या करते हैं मतलब author का बोर्न याद करेंगे उनका आप जैसे आप लोग में objective question first में बताई हूं death याद करना है सबसे important देखिए आप जब introduction याद करेंगे तो आपको तो सभी का introduction याद करना ही पड़ेगा ठीक है और introduction के अंदर में आप याद करेंगे तो आप आप जो इस author के बोर्न याद करेंगे ठीक है उनका drama का पॉb Ace को याद करेंगे ठीक है ड्रामा के बात और उनका death का वुआ ठीक है उनकी स्टाइल के बात करेंगे तो यह जो आप लोग को सारे चीज इंट्रोडक्शन के अंदर में याद करना है इंट्रोडक्शन को यदि आप याद करते हैं अच्छे से ठीक है तो आप लोग का जो पहले आप लोग में एक नंबर को क्वेश्चन बताई हुना तो इसमें यह कभर हो जाएगा और आप लोग को अलग से याद नहीं करना पड़ी गया ठीक है क्लियर हुआ आप लोग को जाहिर से बात है यदि आपके पास 10 अब्जेक्टिव को सना रहे हैं तो ऐसा नहीं कि एक ही ऑथर का पूश्च देगा सब भी का एक एक आगा तो तो कितना प्यार करते हैं उतने उनकी जो सब्जेक्टिव गहराईयों को उन्होंने जो लिखा है उसके बारे में ओके यह आपके सौट केसन अंसर में काम आने वाली है आप लोग मैं पहले बताई हूं आप उसे देख सकते हैं निकाल करके और अगला वीव आफ लाइज य हमारा कॉन्क्लूजन मतलब होता है निसकर्ष देखे एक बता और आप ध्यान देजिए मैंने आप लोगों को यह बता दिया यह पॉइंट है आप लोगों ने सुन भी लिया लेकिन आप लोगों ने गौर नहीं किया होगा जैदि आप लोग पास किसी भी प्रकार का साधा बनाना घ्र तैयारी करने का तो आप सारे चैक्टर को निकाल करकर देखिए कि इस पर एक क्येसे बने होंगे हर चैप्तर में इसे टॉपिक पर क्यों बें होंगे हर अफर रिकांड का अप समझी दो को याद किये हैं तो जाहिर से आपको जो दो नंबर को क्वेसे नहीं होगी अपको क्लि Une और इस वीडियो समझ भी नहीं आए तो आपको इस मुरा पूरा-पूरा किरे अपको ड्रामा पर ठीक है ऐसे ही मैं पोईटरी पर भी वीडियो बनाई हुई हूँ यदि आप लोगों को उस वीडियो को देखना है ठीक है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्सम में आपको इसके लिंक मिल जाएगी आप पोईटरी सब्जेक्ट है वह भी पूरा क्लियर हो जाएगी यदि आप मेरे इ सब्जेक्ट है उसको पूरा क्लियर कर दिया ठीक है एक बर आप लोगों को मैं और दिखा देती हूँ सबसे पहले मैंने आप लोगों को यहां से स्टार्ट किया है और इस प्रकार से आप देखें यह पर बता देती हूं अगर इसमें कुछी भी छूटा होगा तो मुझे पूछ सकते हैं और कुमेंट कर सकते हैं और ये इस प्रकार से हैं कि इंह इसको याद करनain ही है तभी आपके जो 12-15 नंबर के क्वेस्टन है ना वह देखना आप इजली कर पाएंगे और इसके साथ यह अच्छा नंबर भी उसमें आएगा अगला देखते हैं मैंने आप लोग बताएं फाइप सौट कोईशन आंसर तो इसके अंदर मैंने आप लोग को टॉपिक बता आई हूं लॉंग कोईशन अंसर जो आपके 12-15 नंबर का पूछा जाता है और हमने जो एक नंबर के और दो नंबर के जो क्वेस्टन देखा वही है इसमें भी एड किया गया है मतलब आपको सिर्फ ट्रिक्स के माद्धम से इसीच का तायारी करना है और आप लोग को ध्या अदे में